कहिए कैसे हैं आप? अपने मन को कंट्रोल कैसे करें? देखिए, हम ना बाहर की चुनौतियों से नहीं घबराते, अपने अंदर की कमज़ोरियों से हार जाते हैं हम, अपने अंदर की कमज़ोरियों से। और सबसे बड़ी कमज़ोरी पता है कौन सी है? हमारे अंदर की सबसे बड़ी कमज़ोरी, जब हम अपने मन को ही कंट्रोल में नहीं रख पाते, हम अपने मन को कंट्रोल में नहीं रख पाते, जबकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए, अगर हमारा मन ही हमारे कंट्रोल में नहीं होगा तो हम तो लाइफ में बहुत पिछड़ जाएंगे ना। हम जो करना चाह रहे हैं, हम जो लाइफ में पाना चाह रहे हैं, जो अचीव करना चाह रहे हैं, कुछ कर ही नहीं पाएंगे। उस वजह से क्या होगा, हम बहुत दुखी हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। देखिए, मैं ना आपको कुछ एक एग्जाम्पल्स दे के बताती हूँ और फिर बताऊंगी कि किस तरह से हम अपने मन को कंट्रोल में कर सकते हैं। जैसे कि एक लेडी है, ठीक है, अपना वज़न कम करना चाह रही है, वो इसलिए कि मैं सुंदर दिखूं, जो नए नए लेटेस्ट फैशन के कपड़े हैं वो मुझ पर फिट आ जाए, मतलब मेरी फिगर इतनी अच्छी हो जाए, पर खाने पर कंट्रोल ही नहीं होता, बहुत ज़्यादा चटोरी है, मतलब बहुत ही ज़्यादा शौक है, टेम्पटेशन हो जाती है, नहीं कंट्रोल कर पाती, नहीं कर पाती, मतलब लाख सोचती है कि करना है कंट्रोल पर नहीं होता। उससे क्या हो रहा है, फिर बहुत फ्रस्ट्रेटेड है, दुखी रहती है। इवन वो और लेडीज से जो कि स्लिम ट्रिम है उनसे जेलस भी करने लगी। अच्छा, एक एग्जांपल और बताती हूँ। जैसे एक हस्बैंड हैं, उनको ड्रिंक करने की बहुत आदत है। अच्छा, उनको पता भी है इसके होने वाले नुकसान क्या-क्या हैं, उनको पता है, पर वो मन पर कंट्रोल ही नहीं कर पाते। मतलब हर रोज़ सोच लेंगे कि शाम से नहीं लूँगा, शाम होते ही मैं नहीं लूँगा, पर फिर शाम होते ही वो बैठ जाते हैं। उससे क्या होता है, देखिए शराब पीने से क्या होता है कि जैसे एक तो लेट नाइट वो लेते हैं, फिर सुबह उठने में दिक्कत, फिर ऑफिस पहुंचने में, फिर कभी हेडेक हो रहा है, कभी बॉडी एक हो रहा है, मतलब लेट सोए, नींद पूरी नहीं हुई, फिर ऊपर से शराब का नशा, फिर काम में कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे, फिर अपनी बॉडी की प्रॉब्लम्स तो वो है ही हैं, बॉस से भी उनको डांट खानी पड़ती है कितनी बार। अच्छा, फिर घर में लड़ाई झगड़े, तो उस वजह से क्या है कि काम पे भी कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे। फिर वो जो अचीव करना चाह रहे थे कि भाई मेरी ऑफिस में प्रमोशन हो, क्योंकि उनके जो साथ वाले दोस्त हैं सबकी प्रमोशन हो गई, वो रह गए, तो उस वजह से बहुत परेशान रहते हैं। और रीज़न क्या है कि वो उस पे जो कंट्रोल करना चाहिए जिसके ऊपर, उसके ऊपर कर ही नहीं पा रहे। अच्छा, एक एग्जाम्पल और देती हूँ। जैसे कि एक स्टूडेंट है और उसको ना मोबाइल की बहुत आदत है, मतलब वो कंट्रोल ही नहीं कर पाता। वो चाहता है कि वो क्लास में अच्छा जाए, मतलब अच्छे मार्क्स आए उसके क्लास में, पर वो क्या करता है कि जैसे ना पूरा टाइम मोबाइल लेके बैठा रहेगा, चैटिंग करता रहेगा, सोशल मीडिया पे रहेगा या वीडियो गेम्स खेलता रहेगा पूरे टाइम।
और इस वजह से वो पढ़ाई के ऊपर कंसंट्रेट ही नहीं कर पा रहा। पर वो चाहता है कि भाई मैं अच्छे मार्क्स लाऊं, मेरा एडमिशन अच्छे कॉलेज में हो, पर वो कर ही नहीं पा रहा। तो देखिए, कुछ करना है, कुछ पाना है लाइफ में, कुछ अचीव करना है और सबसे बड़ी बात खुश रहना है। खुश रहना है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने मन पर कंट्रोल रखें। अब प्रश्न ये आता है कि कैसे? तो देखिए, ख्वाहिशों से नहीं गिरते फूल, वक्त की शाख को हिलाना होगा। कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। मतलब हमें खुद ही मेहनत करनी होगी, खुद ही प्रयास करने होंगे, खुद ही हमें ठानना होगा। मतलब मन को मजबूत करके हमें पक्का इरादा करना होगा कि नहीं, हमने इसको कंट्रोल करना है। मतलब जो भी चीज़ हम छोड़ना चाह रहे हैं ये हमको छोड़ना ही है। देखिए, मन को कंट्रोल करना बहुत, मन को कंट्रोल करना बहुत आसान तो नहीं है, पर बहुत ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है। मतलब हम मन को कहें ना कि भाई हम तेरे गुलाम क्यों बने, बल्कि हम तो तुझे गुलाम बनाएंगे अपना। हम तेरे कहे से क्यों चलें, हम तो इस तरह से करेंगे कि तू हमारे कहे से चले, तू हमारे अनुसार चले, हम तेरे कहे क्यों चले। चलिए आज ना इसी बारे में मैं आपको सात स्टेप्स बताती हूँ कि किस तरह से करके हम अपने मन को कंट्रोल कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली बात है, जिस चीज़ का मन कर रहा है ना, ये सोचना है कि ये इच्छा है या मेरी ज़रूरत है। मतलब जिस चीज़ का भी मन कर रहा है, देखिए जो ज़रूरत है ना, हर ज़रूरत एक इच्छा होती है, पर हर इच्छा एक ज़रूरत हो ये ज़रूरी नहीं। मैं ना अपनी बात आपको एक एग्जाम्पल से समझाती हूँ। जैसे एक लेडी है, वो किचन में गई, किचन में जाके उसने देखा कि चिप्स रखे हुए हैं। अब उसका मन कर रहा है चिप्स खाने का, मन कर रहा है, तो वो अपने आप से ये सवाल करे कि मन कर रहा है या ये ज़रूरत है, मन कर रहा है या ज़रूरत है। फिर उसका मन एक ये कह रहा है कि भाई भूख लग रही है, तो भूख लग रही है तो चिप्स ही क्यों? अगर भूख लग रही है, देखिए अगर हमें प्यास लग रही है तो प्यास तो पानी से भी बुझ सकती है, कोल्ड ड्रिंक किस लिए पी रहे हैं? तो अगर हमें भूख लग रही है तो और दस ऑप्शंस हैं, हमारे पास फ्रूट्स हैं, हमारे पास सैलेड है, चिप्स ही क्यों? और अगर ये लग रहा है कि बहुत ही ज़्यादा हावी हो रही है, हमारा जो मन है ये चिप्स खाने को बहुत ही हावी हो रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा टेम्पटेशन हो रही है, मन कर रहा है, फिर ये सोचे ना कि इसको खाने के प्लस माइनस पॉइंट्स क्या हैं, मतलब खुद मूल्यांकन करना है। भाई ये खाएंगे तो किस तरह की प्रॉब्लम्स होंगी, क्योंकि तला भुना है, इसमें घी है, इसमें मसाला है, फिर दो दिन फिर परेशान रहेंगे कि हाँ मैंने क्यों खा लिया, फिर दुखी रहेंगे, हाँ मुझे नहीं खाना चाहिए था, सोच सोच के परेशान रहेंगे। तो क्यों ना ये जो पचास ग्राम की जीभ है जो बहुत ज़्यादा मतलब उतावली हो रही है कि खाना है खाना है, इसको अभी से लगाम लगा लें, इसको रोक लें।
मतलब हमारा शरीर साठ सत्तर किलो का, ये पचास ग्राम की हल्की फुल्की सी जीभ, क्या इसको हावी होने दें हम अपने शरीर पे? तो इस तरह से हम सोच लेंगे ना, फिर भी हम काफ़ी हद तक अपने मन पर कंट्रोल कर सकते हैं। इस तरह की सोच अगर हम बना लेंगे। अब आता है दूसरा पॉइंट, मन को समझाना है, मन को कि भाई बस बहुत हो गया भाई, अब मान जा, समझ जा। कैसे कि जैसे एक एग्जाम्पल बताती हूँ कि एक लड़का है और जैसे कॉलेज में है और एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं, मोबाइल की बहुत टेम्पटेशन है, मतलब मोबाइल करना, चैटिंग करना, गेम्स खेलना, सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे एक्टिव रहना, मतलब बहुत शौक है। तो वो अपने आप को ये कहे कि देखो जब पहले भी किया था, इससे पहले भी एग्ज़ाम था, उसमें भी इतने कम मार्क्स आए, अब भी तू पढ़ाई नहीं कर रहा, अपने आप से बात कर रहा है वो, अब भी तू पढ़ाई नहीं कर रहा, अब भी तू सारा टाइम इसमें लगा हुआ है, तो क्या होगा तेरा, अच्छे कॉलेज में एडमिशन ही नहीं मिलेगा। अरे भाई क्यों अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मार रहा है, क्यों? मतलब एक होता है ना आ बैल मुझे मार, मतलब खुद ही निमंत्रण दे रहा है, जैसे केले का छिलका पड़ा हुआ है कि इस पे ही फिसलूंगा, मतलब ऐसा क्यों कर रहा है? मतलब खुद को खुद को समझाना है, खुद को मोटिवेट करना है कि ये जो तू कर रहा है ना ये गलत है। अब आता है तीसरा पॉइंट, जो भी ट्रिगर पॉइंट्स हैं, यानी जिन लोगों से मिलकर या जहां जाकर, जिस जगह जाकर लगता है ना कि टेम्पटेशन हो जाती है, उस चीज़ को अवॉइड करना चाहिए। जैसे एक लेडी है, उसने किटी पार्टीज बहुत सारी ज्वाइन की हुई हैं मान लीजिए, तो वहाँ पे खाना पीना बहुत ज़्यादा होता है, तो वो क्या करे, किटी पार्टीज से थोड़े दिन के लिए दूर हो जाए, ना जाए। ये तो अपने ऊपर ही है ना। जैसे एक आदमी है, उसने क्लब ज्वाइन किया हुआ है, वो रोज़ क्लब जाता है, वहाँ पे सब लोग ड्रिंक करते हैं, तो वो ना जाए, मतलब दूरी बना के रखे ना उन लोगों से या उस जगह से जहाँ पर उसको जाकर टेम्पटेशन होती है, जो चीज़ें उसको ट्रिगर करती हैं, और उसकी बजाय उन लोगों के साथ रहे जो ये चीज़ों में है ही नहीं, मतलब जिनकी ये नेचर ही नहीं है, जिनकी ये आदत ही नहीं है। अच्छी कंपनी में रहे ना, फिर फर्क पड़ेगा, क्यों नहीं पड़ेगा। अब आता है फोर्थ पॉइंट, मन का भी ख्याल रखना है। अब मन को बहुत ज़्यादा इरिटेट नहीं करना, टॉर्चर नहीं करना। जैसे कि कई बार क्या होता है कि जैसे एक बच्चा है, एग्ज़ाम है उसके, तो उससे मोबाइल छीन लिया कि खबरदार मोबाइल नहीं करना और बैठ के पढ़ो, तो उसका मन ही नहीं लग रहा पढ़ाई में। क्यों? क्योंकि उसका ध्यान अपने मोबाइल में है। जैसे एक आदमी है, ठीक है, और उसका ना जैसे स्मोकिंग की आदत है उसको, तो उसने क्या किया हुआ है कि सिगरेट अपने पास रखता है, पीता नहीं है वो, सुबह से शाम तक उसके हाथ में रहती है, उसके पास ही रहती है, पर वो लेता नहीं है। क्यों? क्योंकि ना उसको एक तरह से सेटिस्फेक्शन है कि मेरे पास है, जब भी मेरा मन करेगा मैं ले लूँगा।
मेरे को कोई रोकने टोकने वाला नहीं है, मैं मतलब अपने हिसाब से चलता हूँ। पर ये है कि वो लेता नहीं, पर अगर वो दूर चली जाएगी ना सिगरेट, कोई उससे दूर कर देगा, कोई डब्बी उठा के रख देगा कि नहीं तुम्हारे सामने तो हम डब्बी नहीं रखेंगे, फिर उसका मन उधर ही भटकेगा, मतलब उसका ध्यान वापस सिगरेट के ऊपर ही जाएगा। तो मन को इस तरह से टॉर्चर भी ना करें, चलो अपने पास रख लिया पर लेना नहीं है, इस चीज़ पे पूरा कंट्रोल रहेगा। मतलब अलग-अलग नेचर होती है ना हर की, हर इंसान की अलग-अलग नेचर होती है। तो चलो उसकी अगर ये सोच है कि भाई दूर रख के मैं नहीं कर सकता, मेरा ध्यान उधर ही रहेगा, तो अपने पास रखे। वो स्टूडेंट है, अपने पास रखे मोबाइल, पर करेगा नहीं, उसको साइलेंट मोड पर रखा हुआ है, करेगा नहीं वो। अब आता है नेक्स्ट पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट, मन जिद कर रहा है ना तो हमने डबल जिद करनी है। भाई तू शेर है ना तो मैं सवा शेर हूँ, तू जिद कर। मतलब तू इस जिद में है कि शराब पीने का मन कर रहा है, शराब पीनी है, मैं भी पक्का जिद्दी हूँ, मुझे भी पता है कि ये मेरी सबसे बड़ी दुश्मन है, मैं बिल्कुल ही नहीं पीऊँगा, मैं इसको हाथ भी नहीं लगाऊंगा, मैं इसको देखूंगा भी नहीं, तू कर, तू कितना करेगा। मतलब अपने आप से बात करनी है, अपने आप से कि हाँ तू करना, कहाँ तक करेगा मैं भी देखता हूँ, कितनी है तुझ में ताकत मैं भी देखता हूँ, तू कर, जिद कर, मैं तेरे से डबल जिद करूंगा। मतलब उसके ऊपर ही हावी हो जाना है कि नहीं करना। क्यों? क्योंकि ये बहुत नुकसान कर रही है, मतलब ही नहीं है। देखिए जो मैंने स्टार्टिंग में बात की थी ना ठानने वाली, वो ये चीज़ें पॉसिबल तभी हैं जब हम वाकई में इन चीज़ों को छोड़ना चाह रहे हैं। भाई ऊपर ऊपर से दिखावा कर रहे हैं फिर तो हम अगले ही पल बैठ के ले ही रहे होंगे ना, पर अगर हमने ठान लिया और उसका डट कर मुकाबला किया फिर नहीं वो हावी हो सकती। फिर क्या मतलब है उसका हावी होने का? बस बहुत हो गया, चुप होके बैठ जा तू, खबरदार जो तेरी आवाज आई, मतलब इस तरह से खड़का देना उसको। अब आता है सिक्स्थ पॉइंट, खुद को चैलेंज करना है। देखिए सपने हमारे हैं तो कोशिशें भी तो हमारी होनी चाहिए ना। हम कुछ बनना चाह रहे हैं, कुछ अचीव करना चाह रहे हैं, तो कोशिशें भी तो हमारी होनी चाहिए ना, कोई बाहर वाला थोड़ा ना करेगा। तो जैसे एक लड़का है और वो सुबह रोज़ वॉक पे जाना चाहता है, उठकर सुबह वॉक पे, वो अलार्म भी लगाता है, पर सुबह अलार्म बजता है और वो उसको बंद कर देता है और वो करवट लेके सो जाता है। ये रोज़ की बात है, पर वो जाना चाहता है, वो भी स्लिम ट्रिम बनना चाहता है, मतलब अच्छी अपनी बॉडी बनाना चाहता है, पर वो उठ ही नहीं पाता। तो खुद को चैलेंज देना है कि जैसे अलार्म लगा दिया उसने, पर अलार्म को बेड के पास नहीं रखा, उसको दूर रखा कि जब अलार्म बजेगा तो उसको बंद करने के लिए उठना पड़ेगा, थोड़ी सी उठ के, बेड से उठ के थोड़ी सी आगे की तरफ टेबल के पास जाना पड़ेगा। ये खुद को चैलेंज देने वाली बात है। या एक स्टूडेंट है, उसको सोशल मीडिया का, जैसे फेसबुक हुआ, उसको बहुत शौक है बार बार देखने का, बार बार उसको चेक करने का बहुत शौक है, तो उसके एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं, तो वो खुद को चैलेंज दे कि भाई मेरे एक महीने जब तक मेरे एग्ज़ाम्स होकर ख़त्म नहीं हो जाते हैं ना, मैं देखूंगा ही नहीं। और वो क्या कर रहा है, अपना जो प्रोफाइल है उसको एक बार कुछ समय के लिए डीएक्टिवेट कर दिया कि मैंने नहीं देखना। बट जब देखना ही नहीं है फिर मेरी कंसंट्रेशन भंग होती है ना, मेरा ध्यान बढ़ता है, तो मैं उधर देखूंगा ही नहीं। या एक लड़की है, उसका एक व्हाट्सअप ग्रुप है और उसमें बहुत सारे नोटिफिकेशन आना, बहुत सारे नोटिफिकेशन आना, उसकी वजह से वो बाबा मोबाइल बिप बिप करता रहता है, उसकी अटेंशन डाइवर्ट होती है, तो वो थोड़े समय के लिए उस ग्रुप से एग्जिट हो जाए। वो सोच रही है कि भाई इस ग्रुप की वजह से मेरे को बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होती है, तो उससे एग्जिट हो जाए। अब आता है सेवन पॉइंट, मंजिल मिले या ना मिले ये तो अलग बात है, हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है। तो कोशिशें लगातार, प्रयास लगातार जारी रखना है, लगातार, और बेबी स्टेप्स लेना है। ये नहीं है कि बहुत बड़े बड़े हमने टारगेट सेट कर लिए, बहुत बड़े बड़े गोल सेट कर लिए, अचीव नहीं कर पा रहे। छोटे छोटे बेबी स्टेप्स लेकर उनको अचीव करना है। देखिए खुद को ही अच्छा लगेगा। और जब हमें लगता है कि हम थोड़े से सक्सेसफुल हो रहे हैं, मतलब हमने ये सोचा था और हमने इस महीने ये कर लिया, तो खुद को शाबाशी भी देनी है। और लगता है कि नहीं ये तो हम कर ही नहीं पाए, तो खुद को पनिशमेंट भी देनी है। जैसे एक लेडी है और उसको ना मीठी चाय बहुत अच्छी लगती है, मतलब एक चाय में दो चम्मच चीनी डालती है, तो उसने अब क्या कंट्रोल किया है कि मैं सिर्फ एक चम्मच डालूंगी। और जब वो एक चम्मच डाल रही है, मतलब उसने पूरा वीक एक चम्मच डाला है, तो वो खुश हो जाए, अपने आप को शाबाशी दे कि तूने बहुत अच्छा काम किया, मतलब पूरी तरह से कंट्रोल किया। फिर एक जैसे होता है ना चीट डे होता है ना, चीटिंग कर लेते हैं उस दिन हम, तो एक दिन एक टाइम वो क्या करे कि आराम से दो चम्मच चाय में चीनी डाल के ले, क्योंकि उसने अचीव किया इतना सारा, मतलब सिर्फ एक बार ऐसे करे। और जहाँ उसको लगा कि मैं नहीं अचीव कर पाई, भाई मैंने चीटिंग की, मेरे से नहीं पॉसिबल हो पाया, मैंने बीच-बीच में एक दो बार ऐसे किया, तो वो खुद को ये पनिशमेंट दे कि अगले दो दिन या जितनी बार भी उसने चीटिंग की है उतनी बार जब भी वो चाय पिएगी वो फीकी चाय पिएगी। इस तरह से पनिशमेंट दे। देखिए क्या होता है कि मन में पूरा कॉन्फिडेंस भर के तब हम करेंगे ना, फिर हम ज़रूर अचीव भी कर पाएंगे। मतलब खुद पर विश्वास होना चाहिए कि हम कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि नहीं नहीं ये तो पॉसिबल नहीं है, पहले से ही मन में नेगेटिविटी आ जाएगी, या नहीं नहीं ये तो मैं कर ही नहीं सकता, ये तो मेरे बस का ही नहीं है, मेरे से नहीं होगा, तो फिर कैसे कर पाएंगे। मन में ये सोच होनी चाहिए I can do it, मैं ये कर सकता हूँ। हम क्या कहते हैं, मैं नहीं कर सकता। अरे मैं क्यों नहीं कर सकता, मैं क्यों नहीं कर सकती, मतलब मन को मजबूत बनाइए ना। देखिए अब मैंने इतने सारे ऑप्शंस बताए हैं, आप किसी एक को अपनाकर आप शुरू कर सकते हैं।
बस ज़रूरत क्या है, मन को ठानना और खुद पर विश्वास होना चाहिए। खुद पर तो देखिए विश्वास नहीं होगा तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे अचीव, तो खुद पर विश्वास होना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए जब मन कमज़ोर होता है ना तो जो परिस्थिति है ना, हमारी सिचुएशन है, वो समस्या बन जाती है। और अगर मन स्थिर होता है ना तो जो परिस्थिति है, जो सिचुएशन है, वो चुनौती बन जाती है। और मन मजबूत होता है ना, अगर मन मजबूत हो गया ना, फिर जो परिस्थिति है ना वो अवसर बन जाती है, एक मौका बन जाती है। तो हमें हिम्मत करके बस जुटे रहना है, टारगेट को अचीव करने का मतलब लगातार लगातार प्रयास करते रहना है। और बोलते भी है ना, हिम्मत हार के बैठना, हिम्मत हार के बैठना ये हमें मंजूर नहीं, बेशक मंजिल दूर है हमसे, हम मंजिल से दूर नहीं, मतलब पूरा कॉन्फिडेंस। वैसे आप बताइए आप क्या सोचते हैं, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें एक जो बेल आइकॉन है इसको भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ ना, आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक। बाय।